दोस्तों, आज हम बात करेंगे vatgajankush ras के बारे में, जो कि वात से रिलेटेड सभी रोगों में काफी बढ़िया काम करता है, जैसे गठिया, sciatica, लकवा, बॉडी में जगह-जगह दर्द होता है और जकड़न जैसे vat rog में ये काफी फायदेमंद होता है। दोस्तों देखिए, इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं जिनके बारे में आगे मैं आपसे बात करूंगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि ये जो vatgajankush ras है ये क्लासिकल ayurvedic medicine है जो कि लगभग सभी ब्रांड में अवेलेबल है। देखिए, dabur, बैद्यनाथ आदि और भी कई कंपनियों का ये आता है। और देखिए, इसे आप जो भी लोकल ayurvedic मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से आप इसे जो है परचेज कर सकते हैं, या फिर मैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन खरीदने की लिंक दे दूंगा, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हैं और इसके प्राइस के बारे में भी जानकारी ले सकते हैं। तो देखिए, अब मैं आपको इसके फायदे बताऊं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो vatgajankush ras है इसके अंदर रस सिंदूर, लौह भस्म, स्वर्ण माक्षिक भस्म, शुद्ध गंधक, शुद्ध हड़ताल, सौंठ, काली मिर्च आदि इस प्रकार से इसमें इंग्रेडिएंट्स है वो मिलाए गए हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, अगर आपको arthritis है, गठिया की समस्या है, देखिए आपके जोड़ों में दर्द है, जॉइंट्स में पेन है, बॉडी में जगह-जगह दर्द होता है, या स्वेलिंग, सूजन की समस्या है और साथ में लालपन भी आ रहा है, या कंधे में होने वाला दर्द, हड्डियों का दर्द, जांघों में होने वाला खिंचाव। इसके अलावा देखिए, आपके शरीर में जकड़न हो जाती है एक प्रकार की, जिसे आप स्टीफनेस भी बोल सकते हैं, तो उस कंडीशन में ये जो है काफी बढ़िया काम करती है। इसके अलावा देखिए sciatica. अब देखिए sciatica में होता क्या है, आपको कमर से लेकर पैरों तक दर्द महसूस हो सकता है, या जैसे कि देखिए हमारे पैरों में कोई भी एक पैर हो, लेफ्ट या राइट हो, तो कई बार आपने देखा होगा उसमें जो है सुन्नपन आ जाता है, या सुई चुभने जैसा या झुंझुनी जैसा महसूस होता है, तो उस कंडीशन में sciatica में इसका जो है काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है। इसके अलावा देखिए लकवा, पक्षाघात या पैरालिसिस जैसी प्रॉब्लम में भी ये काफी फायदेमंद होती है vatgajankush ras. दोस्तों देखिए, इसके अलावा इसके और भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि नसों को शांत करने में, संधिवात में, शरीर की अकड़न को खत्म करने में, कफ रोगों में ये काफी जो है बढ़िया काम करती है। तो इस प्रकार से देखा आपने कि इसके कितने सारे फायदे हैं। यानी ओवरऑल बात करूं vatgajankush ras की, तो ये vat rog के लिए काफी अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है, तो देखिए इसकी जो है एक से दो गोली दिन में दो बार सुबह हम शाम को ले सकते हैं। दोस्तों देखिए, डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग ही डोज घटाई या बढ़ाई जा सकते हैं। और देखिए इसे जो है आप खाना खाने के बाद रसनादि क्वाथ या दसमूल क्वाथ के साथ है वो ले सकते हैं। देखिए इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है।
लेकिन जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे इसे ना लें, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन लेना है वो सही नहीं होता, तो इसीलिए इस बारे में आप पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो वैसे तो इसका ऐसा कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। दोस्तों लास्ट में मैं आपको कुछ एडवाइस देना चाहूंगा। अगर आप ये vatgajankush ras लेते हो तो देखिए आपको ज्यादा मिर्च मसाले वाला खाना, junk food, fast food, fry वाला खाना, मैदे से बनी चीजें, अल्कोहल, ये सब चीजों का सेवन है वो नहीं करना है। हेल्दी फूड लीजिए, फाइबर वाला खाना खाइए, सलाद खाइए और टाइम पे खाइए और टाइम पे सोइए। देखिए दिन भर सही मात्रा में पानी जरूर पीजिए, एक्सरसाइज जरूर करिए, जिससे आपका शरीर जो है वो काफी स्वस्थ बने रहेगा और आप इस vatgajankush ras के भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी vatgajankush ras के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस vatgajankush ras को लेकर, तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.